So hello guys, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि VN Video Editor एप को अपने PC या लेप्टॉप सिस्टम में कैसे इंस्टॉल करें तो देखो VN Video Editing Software अभी Windows के लिए अभी लेवल नहीं है इसलिए हम इसे इंस्टॉल करने के लिए Emulator का हेल्फ लेने वाले हैं अगर आपकी सिस्टम में Blue Stick जैसा है भी Emulator नहीं चलता है तो ये वीडियो लाश्ट तक देखो, मैं आपको इसमें ऐसे तरीके बताने वाला हूँ जिसके हैल्फ लेके आप किसी भी लो से लो एंड PC या लेप्टॉप सिस्टम में VN App को easily download and install कर सकते हो तो हमारे सिस्टम में Blue Stick 5 Emulator install है इसलिए हम सबसे पहले इसे open कर लेते हैं VN App download करने के लिए Emulator open होने के बाद इसका interface हमें कुछ इस परकार देखने को मिलेगा तो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है System App Simply हम System App पर click करेंगे और इसके अंदर हमें देखने को मिल जाता है Play Store तो हमें Simply Play Store पर click करना है और यहाँ से Play Store open कर लेना है और यह जो Emulator मैं यूज कर रहा हूँ एप install करने के लिए इसे आप अपने सिस्टम में install करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के in description और इस वीडियो के description में भी मिल जाएगा मेरा Play Store open होते ही मुझे यहाँ VN एप देखने को मिल रहा है ऐसे इसलिए क्योंकि इस तरह का एप मैं अपने सिस्टम में और अपने Play Store से डाउनलोड करता रहता हूँ बट अगर आपके सिस्टम में नहीं दिखता है Play Store open करने के बाद तो आप Play Store के search bar पर click कर लेना और यहाँ पर search कर लेना VN simply VN लिखके और search कर देना तो यहाँ पर VN वीडियो इडिटर देखने को मिल जाएगा अगर आप यह देखना चाते हो कि यह एप कितने MB में हमारे सिस्टम में डाउनलोड होगा तो उसके लिए आपको इस एप पर click करना है यहाँ पर आपको सब कुछ देखने को मिल जाएगा एप इंस्टॉल करने के लिए simply install पर click करना है और जब तक आप इंस्टॉल होगा तब तक आपको वेट कर लेना है VN आप इंस्टॉल होने के बाद आप अपने emulator को minimize करोगे तो computer के screen पर यहाँ पर आपको VN video edited app देखने को मिल जाएगा तो आप अपने app को यहाँ से भी open कर सकते हो अपने emulator में आओगे तो अभी हमें यहाँ से play store cut करते है play store cut करने के बाद emulator में जैसे आओगे तो यहाँ पर आपको VN app देखने को मिल जाएगा तो आप इन दोनों जगह से कहीं से भी अपना app open करके use कर सकते हो अगर इसका use करके video edit करना सीखना चाते हो तो चैनल को subscribe कर लो वीडियो दो तीन दिन में आने वाला है अगर आपके system में blue stick 5 जैसा heavy emulator नहीं चलता है तो आप इस right वाली वीडियो को देखो इसमें मैं 5 ऐसे emulator के बारे में बताया हूँ जो low end PC में एकदम असानी से चल जाते हैं अगर आप अपने system में blue stick 5 इंस्टॉल करना चाते हो तो ये left वाला वीडियो देखो तो guys मिलते हम next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care